Hello friends, welcome at Vector Educators. इस वीडियो में हम लोग most important one word substitution को डिस्कस करने जा रहे हैं। ये सीरीज़ का Part 3 रहेगा। पार्ट 1 और पार्ट 2 हम इससे पहले डिस्कस कर चुके हैं। अगर आप उन्हें देखना चाहें तो आप एक बार जाके उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। तो आइए बिना देरी किए हुए हम one word substitution के Part 3 को डिस्कस करते हैं। आपको पहला वर्ड दिया है अ ग्रुप ऑफ शिप्स, मतलब जो समुद्री जहाज होते हैं उनके ग्रुप को, उनके समूह को क्या बोलेंगे? तो जो समुद्री जहाज होते हैं शिप्स, उनके ग्रुप को हम लोग बोलेंगे ऑप्शन ए फ्लीट। फ्लीट का मतलब होता है ग्रुप ऑफ शिप्स, मतलब जो समुद्री जहाज है उनका ग्रुप, समुद्री जहाज का समूह, ये हो जाएगा फ्लीट का मतलब। अब जो दूसरे वर्ड्स दिए हैं उन दूसरे वर्ड्स के भी हम मीनिंग देखते हैं। सेकंड ऑप्शन दिया है आपको गैलेक्सी। गैलेक्सी का मतलब होता है अ ग्रुप ऑफ स्टार्स, जो स्टार्स होते हैं स्टार्स के ग्रुप को हम गैलेक्सी बोलेंगे। Then option C is constellation. Constellation का मतलब भी वही होता है अ ग्रुप ऑफ स्टार्स, मतलब जो हमारे स्टार्स हैं उनका group. Then option D is group. Group का मतलब तो समूह होता ही है। तो जो चारों ऑप्शंस हैं उन चारों ऑप्शंस में से अ ग्रुप ऑफ शिप्स मतलब समुद्री जहाज के समूह को क्या बोलेंगे, उसे हम बोलेंगे option A fleet. I hope आपको ये वर्ड क्लियर है। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं हम। Next is a person who gambles और बेट्स, मतलब ऐसा इंसान जो जुआ खेलता हो, जो दांव लगाता हो। हिंदी में इसको जुआरी बोलेंगे, english में इसको क्या बोलेंगे वो देख लेते हैं। english में इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पंटर। पंटर का मतलब होता है अ पर्सन who gambles और बेट्स, मतलब जो जुआ खेलता हो, जो दांव लगाता हो। जो दूसरे वर्ड है उनके मीनिंग देखिए। Second option is backer. Backer का मतलब होता है स्पॉन्सर या फिर इन्वेस्टर। कोई भी पर्सन है, कोई भी इंस्टीट्यूशन है या फिर कोई भी कंट्री है जो कि फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करे, उसी को हम लोग बोलेंगे backer. Then option C is customer. Customer वो पर्सन होता है जो कि किसी शॉप से उसके गुड्स और उसकी सर्विसेज को खरीदे, उसे हम कस्टमर बोलेंगे। और जो ऑप्शन डी है क्लाइंट। क्लाइंट वो पर्सन होता है जो कि किसी भी शॉप से जाके उसके गुड्स ना खरीदे लेकिन उसकी सर्विसेज खरीदे। तो यही बेसिक डिफरेंस है कस्टमर और क्लाइंट के बीच का, कि जो कस्टमर होता है वो गुड्स और सर्विसेज दोनों खरीदता है, लेकिन जो क्लाइंट होता है वो सिर्फ सर्विसेज खरीदता है। तो जो चारों वर्ड्स है उन चारों वर्ड्स के मीनिंग भी क्लियर है। Plus a person who gambles और बेट्स का जो one word substitution हो जाएगा वो हो जाएगा option A punter. Next word देखते हैं हम अपना। Next word is to be known for bad acts. कोई इंसान जो अपने बुरे कामों के लिए जाना जाता हो, बुरे कामों के लिए प्रसिद्ध हो, मशहूर हो, उसे क्या बोलेंगे?
उसे हम बोलेंगे option B notorious. Notorious means a person who is famous for his bad deeds, मतलब ऐसा इंसान जो कि अपने बुरे कामों के लिए फेमस हो। अब जब बुरे काम करने से फेमस हो रहा है इसका मतलब है कि वो बदनाम हो रहा है, तो नोटोरियस को हिंदी में बोलेंगे बदनाम और english में हो जाएगा to be known for bad deeds या फिर बैड एक्ट्स। और जो दूसरे वर्ड्स दिए हैं उन दूसरे वर्ड्स के भी मीनिंग देखते हैं। ऑप्शन ए दिया है आपको फेमस। फेमस का मतलब होता है पॉपुलर, मशहूर। Then option C is criminal. Criminal का मतलब होता है लॉ ब्रेकर, मतलब अपराधी, गुनहगार। Then option D is terrorist. Terrorist का मतलब होता है आतंकवादी। तो जो दूसरे वर्ड्स हैं इनके मीनिंग भी क्लियर है। Plus to be known for bad acts, इसका one word substitution हो जाएगा ऑप्शन बी नोटोरियस, मतलब बदनाम, जो अपने बुरे कामों के लिए फेमस हो। Next word is one who can not speak, जो बोल ना सकता हो। जो बोल ना सकता हो उसे हम बोलेंगे ऑप्शन बी डम्ब, मतलब गूंगा। अब जो दूसरे वर्ड्स दिए हैं दूसरे वर्ड्स के मीनिंग देखिए। Option A is deaf. Deaf का मतलब होता है अनेबल टू here, जो सुन ना पाता हो, उसे हम हिंदी में बोलेंगे बहरा। ऑप्शन बी डम्ब मतलब अनेबल टू स्पीक, जो बोल ना पाता हो, गूंगा। Then option C is visionless. Visionless means blind, अंधा। And option D is lame. Lame का मतलब होता है अनेबल टू वॉक, मतलब लंगड़ा। तो जो चारों वर्ड्स है चारों वर्ड्स के मीनिंग मैंने आपको बता दिए। और one who can not speak, इसका one word substitution हो जाएगा डम्ब, मतलब जो बोल ना सकता हो, गूंगा। नेक्स्ट वर्ड है हमारा the highest point. The highest point, इसका one word substitution हो जाएगा ऑप्शन ए जेनिथ। जेनिथ का मतलब होता है पीक या फिर समिट, शिखर। अब जो शिखर है, शिखर सबसे ऊंचा वाला पॉइंट होगा ना, the highest point, तो हाईएस्ट पॉइंट का one word substitution हो जाएगा ऑप्शन ए जेनिथ। जो दूसरे वर्ड्स हैं उनके मीनिंग देखिए। Option B is height. Height का मतलब होता है ऊंचाई। Then option C is zeal. Zeal का मतलब होता है एंथुजियाज्म, मतलब उत्साह। Then option D is ridge. Ridge का मतलब होता है पहाड़ियों का समूह, मतलब पहाड़ियों की श्रृंखला। ऐसे ये एक हिल हो गया, ये दूसरा हिल हो गया, ये तीसरा हिल हो गया। ऐसे जो हिल्स होते हैं, हिल की रेंज को हम लोग बोलते हैं रिज, मतलब पहाड़ियों की श्रृंखला। I hope आपको ये चारों वर्ड्स क्लियर हैं। और the highest point का one word substitution हो जाएगा option A zenith, which means peak और समिट। ये कुछ one word substitution थे जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज हमने इनको डिस्कस किया। ये इस सीरीज़ का Part-3 था। पार्ट 1 और पार्ट 2 जैसा कि मैं आपको बता चुकी हूँ, हमने पहले ही पढ़ लिया है। अगर आप उन्हें देखना चाहें तो आप एक बार उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। आगे और भी अच्छे अच्छे one word substitution को डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much. Wish you all the best.